आपके पास दस्तावेज मौजूद है तो टेंपरिंग का कोई मतलब नहीं बनता, अगर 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 इतने दिनों तक जो है आप इनको इंकासेशणिस में रखे है इनको जेल में रखा है और ये जो है बेल के प्रिंसिपल के खिलाफ है, चाहे वो एडी का केस हो, चाहे सेक् सुप्रिम कोट ने एडी के तमाम दलीले को खारिज करते हुए मनीश शुषोद्या जी को बेल गरांड किया है और इडी ये बहुत और सुप्रिम कोट ने ये भी कहा है कि जो इन्होंने बयान दिया था कोट में इडी ने कि ट्राइल जो है वो खत्म हो जाएगा छे से आट म जिसमें ट्राइल कोट और हाई कोट ने कहा था कि जो इन लोगों की तरफ से अर्जियां दाखिल की गई है ने कि गई है और डेरी नहीं की गई है यह यह जो आधेश था कि आपलंट यानि कि मनिश शुषोदिया जी ने ट्राइल को डिले किया है, उसको खारिज किया सुप्रिम कोर्ट में, यह कहा कि जो भी आप्लीकेशन्स लगी हैं, वह आप्लीकेशन्स पटिनिंट थी, वह आप्लीकेशन्स जरूरी थी, और तभी लगाए गई थी, ट्राइल क को डिले करने के लिए नहीं लगाए गई थी और ट्राइल कोट का फाइंडिंग जो है उसको डिसकार्ड किया और ये भी आज सुप्रिम कोट ने बहुत एहम बात कहिए कि बेल के मामले में ट्राइल कोट को और हाई को थोड़ा सिंसेटिव होना चाहिए ताकि जो है सुप्र निची लिए अदारत और हाई कोट दोनों ने हम देखा कि बिल्कुल उन्होंने कहा है सुप्रिम कोट नहीं कहा कि जो काडिनल प्रिंस्पल ऑफ बेल है वो कहता है कि बेल इस रूल जेल इस एक्सेप्शन तो जितने भी ट्राइल कोट के लोग हैं जो जो जजजेज हैं व फई हमें जो जाएजिज फभाई घुर झारत खाना कि बिल्कुल ऑलाव जो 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 सी रुविग्ज़ जो